एक हजार वर्ष पूर्व चोल साम्राज्य के स्वर्ण।
PS one box office box office पर आया पीएस एक का तूफान, ब्रह्मास्त्र का रिकॉर्ड तोड़ आगे निकली फिल्म। कमाए इतने करोड़ मणिरत्नम की ड्रीम प्रोजेक्ट कही जाने वाली फिल्म ponniyin selvan 1 box office पर हर दिन सफलता के नए झंडे गाड़ रही है। Aishwarya Rai बच्चन की इस फिल्म ने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर जो तूफान खड़ा किया था वो सत्रहवें दिन तक बरकरार है। एक तरफ फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचा रही है, वहीं दूसरी तरफ वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस तेजी से रिकॉर्ड तोड़ रही है। PS one box office box office पर आया पीएस एक का तूफान, ब्रह्मास्त्र का रिकॉर्ड तोड़ आगे निकली फिल्म। कमाए इतने करोड़ मणिरत्नम की ड्रीम प्रोजेक्ट कही जाने वाली फिल्म ponniyin selvan 1 box office पर हर दिन सफलता के नए झंडे गाड़ रही है। Aishwarya Rai बच्चन की इस फिल्म ने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर जो तूफान खड़ा किया था वो सत्रहवें दिन तक बरकरार है। एक तरफ फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचा रही है, वहीं दूसरी तरफ वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस तेजी से रिकॉर्ड तोड़ रही है। नहीं तोड़ पाई रजनीकांत का रिकॉर्ड। रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म ponniyin selvan 1 ने तीसरे वीकेंड के बाद वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर छप्पन मिलियन यूएस डॉलर्स यानी करीब चार सौ इकसठ करोड़ रुपए का ग्रॉस कलेक्शन कर लिया है। इसके साथ ही कमल हासन, विजय सेतुपति और फहाद फाजिल की फिल्म विक्रम को पीछे छोड़ पीएस एक तमिल इंडस्ट्री की दूसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है। बता दें कि पहले नंबर का ताज अब भी रजनीकांत की फिल्म 2.0 वर्ल्ड वाइड सात सौ तेईस दशमलव तीन शून्य करोड़ रुपए के पास बरकरार है। साल 2022 में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली तमिल फिल्म फिल्म विक्रम एक सौ अस्सी दशमलव पाँच सात करोड़ रुपए की कमाई कर तमिलनाडु में सबसे ज्यादा कलेक्शन करने वाली फिल्म बन गई।